इवन वैसे स्टूडेंट जो खासकर Jamia Millia Islamia में diploma in engineering का एंट्रेंस एग्जाम दी है, इसका पेपर 11 जून को हुआ है और बेसिकली आपको कोर्स से समझ में आ ही रहा होगा और सेट ए है पेपर। बाकी ये कि आप खुद से एनालिसिस कर लीजिएगा, देख लीजिए कौन किसका आंसर है। इस बार इंपॉर्टेंट ये है कि इससे मतलब 2021 में ऐसा हुआ था कि पेपर जो है वो 200 मार्क्स का हुआ था, लेकिन इस बार जो 100 मार्क्स का ही पेपर हुआ है और उस 100 मार्क्स में इसमें नेगेटिव मार्किंग भी था और साथ ही क्वेश्चन जो है 33 फिजिक्स से, 33 केमिस्ट्री से और 34 जो था वो मैथ्स से था। इस बार थोड़ा बदलाव आया है, लेकिन पैटर्न अगर ई की बात करें तो सेम था वही। सो, अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पे और हम उसी हिसाब से आंसर करते जाएंगे। कर यहाँ पे from the below option choose the correct example of for the gaseous solution. Basically यहाँ पे दो आंसर इसके बन पा रहे हैं, मतलब हमारे हिसाब से दो आंसर लग रहा है, लेकिन uh, जो जो अप्रोप्रिएट आंसर है यहाँ पे इसमें वो आपका option B camphor in hydro nitrogen gas B जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। और अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर टू का है solubility of substance in a solvent depend upon, यानी कि सोल्युबिलिटी किसी सब्सटेंस का किसी किस, किस पे डिपेंड करता है तो आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑल ऑफ द एबव होगा, यानी डी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। Next question, which of the following is the most reactive element, इनमें से कौन मोस्ट रिएक्टिव एलिमेंट है वो आपको बताना है। तो थर्ड का करेक्ट आंसर जो है यहाँ पे दैट इज सोडियम होगा सबसे ज़्यादा। आप सोडियम मैग्नीशियम ये आपने रिएक्टिविटी सीरीज पढ़ा होगा तो आपको पता ही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे oxidation is the process that involve, oxidation का मतलब क्या होता है सिंपली आपको पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे एडिशन ऑफ ऑक्सीजन उसको हम ऑक्सीडेशन बोलते हैं, तो ए जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन कर which of the following reaction is a neutralization reaction which produce water. अभी मैं आपको बताना चाहूँगा, मैं जो अभी आंसर बता रहा हूँ वो सिंपली गूगल की हेल्प से बता रहा हूँ। तो जो भी अगर मैं भी आंसर कुछ गलत होंगे तो आप कमेंट कर दीजिएगा, हम उसके सही आंसर पिन कर देंगे, या फिर जो अभी जामिया के द्वारा जो आंसर की रिलीज किया जाएगा उससे रिलेटेड एक वीडियो फिर से बना देंगे ताकि इसमें जो गलती हो आपका सुधार हो सके। तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे ही। यहाँ पे कर which of the following reaction is neutralization reaction which produce water, मतलब इनमें से कौन न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है। तो फिफ्थ का करेक्ट आंसर जो होगा दैट इज आपका डी होगा, H N O three plus sodium hydroxide, ये ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन को शो कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे करा sodium comes from potassium in the reactivity series so sodium is, यानी कि सोडियम इसमें से क्या है, पोटेशियम से ऑब्वियसली रिएक्टिविटी सीरीज में कम आता है, बाद उससे पहले आता है, सॉरी उसके बाद आता है पोटेशियम के बाद। तो सिक्स का करेक्ट आंसर होगा डी होगा, less reactive than potassium. Next question पे आते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि ये रिएक्शन है और कह रहा है identify substance oxidize in the above equation, मतलब इसमें सब्सिडाइज कौन सा हुआ आपको बताना है। तो सेवन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे that is A C L B होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है an element is soft and can be cut with a five knife, this is very reactive to air. मतलब सिंपल आपसे एक ही पूछे, बाकी घुमा के कर रहा है, मतलब कौन सा ऐसे इसमें से मेटल जिसको हम लोग चाकू से भी काट देते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा दैट इज ए होगा, सोडियम। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि due to their semiconductor property the non metal use in computer chip is, computer chip में कौन सा नॉन मेटल यूज होता है, जो एक नॉन मेटल है जिसमें कंप्यूटर चिप में यूज, इवन सिम कार्ड में भी उसका यूज होता है। तो नाइन का correct answer that is silicon होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर टेन कह रहा है कि electrolysis of water is a decomposition reaction, obviously क्योंकि वो ब्रेक होता है। Mole, mole ratio of hydrogen and oxygen gas liberated during electrolysis of water is, तो किस रेशियो में होता है? ऑब्वियसली एच टू ओ की बात है रहा है, तो ये जो होगा वो टू इज टू वन होगा, यानी कि बी जो होगा वो इसका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कर which of the following metal does not react even with the steam, मतलब गर्म होने के बावजूद भी वो रिएक्शन नहीं करते, इनमें से कौन सा एलिमेंट है? इलेवन का करेक्ट आंसर होगा दैट इज आपका बी होगा, आयरन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, यहाँ पे आपका के, केमिकल फार्मूला किसका पूछा था? मार्बल का, तो इसका करेक्ट आंसर होगा दैट इज सी होगा, कैल्शियम कार्बोनेट, या इसी को ही आ, ये आपका एक का जो परत होता है तो अपर सरफेस, वो भी उसका भी फार्मूला यही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे कर what is the scientific formula of A C L, scientific formula A C L, A C L का पूछा जा रहा है, तो बी जो होगा इसका करेक्ट आंसर होगा ए सी एल। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि sodium carbonate is a basic salt because it has, मतलब सोडियम कार्बोनेट जो है एक बेसिक सॉल्ट है, क्यों है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज आपका डी होगा, weak acid and strong base. Next question पे आते हैं, अगला क्वेश्चन कह रहे हैं यहाँ पे reaction in which two compound exchange their ion to form a two new compounds, मतलब इसके बारे में तो डायरेक्ट ये आपका फार्मूला से पूछ दिया है, मतलब डेफिनेशन वाला क्वेश्चन है ये, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is double displacement reaction. आसान क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहे हैं फायर एक्सटिंग्विशर सिक्सटीन का इसमें से जो करेक्ट आंसर है ये क्या करते हैं, cut the supply of the air, even removal increase, ये नहीं होगा, सी तो वैसे भी नहीं होगा और ये भी नहीं होगा, तो ए जो होगा वो इसमें करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, कह रहा है substance not responsible for the hardness of water, इनमें से कौन जो हार्डनेस ऑफ वाटर के लिए रिस्पॉन्सिबल नहीं है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा सेवनटीन का ए सोडियम नाइट्रेट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अगला क्वेश्चन का the by product, the by product of soap, soap का बाई प्रोडक्ट इनमें से कौन होता है, तो एटीन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे दैट इज बी होगा। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन यहाँ पे करें कोवेलेंट कंपाउंड, इनमें से कौन सा कोवेलेंट कंपाउंड, मतलब को, कोवेलेंट कंपाउंड किस तरीके से बनता है वो आपसे पूछा जा रहा है। तो नाइनटीन का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे that is are form by sharing of electron in the bonding forms. और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन कर रहे हैं यहाँ पे soaps are form by saponification of, twenty का करेक्ट आंसर होगा यहाँ पे सिंपल एस्टर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, करें food can be saved for a long time, मतलब फूड को हम लोग सेव लॉन्ग टाइम के लिए सेव कर सकते हैं किस मेथड से, यहाँ पे ऑल ऑफ देव होंगे, डी होंगे। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, अगला क्वेश्चन यहाँ पे करें the combination of hydrogen gas with oxygen gas to form a water is example of, twenty two का करेक्ट आंसर यहाँ पे ए होगा कॉम्बिनेशन रिएक्शन। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, करें the hardness that can not be remove by boiling is called, मतलब इनमें से कौन सा ऐसा कैरेक्टर है जिनको हम हीट करने के बावजूद भी ये हार्डनेस रिमूव नहीं होता। इसमें मुझे थोड़ा कन्फ्यूज, इसलिए मैंने इसको छोड़ दिया, आप इसका आंसर देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे करें density of water become maximum at, मतलब वाटर का जो डेंसिटी मैक्सिमम कब होता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा that is four degree Celsius होगा। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे, करें in which of the following heat energy generated, इनमें से किसमें जो है हीट एनर्जी सबसे ज़्यादा, मतलब हीट हीट एनर्जी ज़्यादा जनरेट होता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होता है burning of L P G.
अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। करें यहाँ पे which of the following form the modern periodic table, इनमें से मतलब मॉडर्न पीरियोडिक टेबल किस फॉर्म पे है, ये बना हुआ है। तो 26 का करेक्ट आंसर होगा एटॉमिक नंबर के हिसाब से वो। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। करें galvanization is method method of protecting iron from the rusting by coating with it with a thin layer, मतलब किसका लेयर हम लोग चलाते हैं गैल्वेनाइजेशन के टाइम में। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज आपका सी होगा जिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है what is the chemical formula of quick lime. Quick lime का केमिकल जो फार्मूला होगा आपका ए होगा कैल्शियम ऑक्साइड। और अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, आसान क्वेश्चन है। कह रहा है plaster of Paris is prepared by, plaster of Paris basically gypsum के थ्रू बनता है, हेल्प उसके हेल्प के थ्रू बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है chemical formula of baking soda, baking soda का केमिकल फार्मूला जो होगा सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट होगा, सी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन कह रहा है acid use in vinegar, sorry acid use in making of vinegar, तो विनेगर में हम लोग किस एसिड का यूज़ करते हैं वो आपसे पूछा जा रहा है। तो थर्टी वन का जो करेक्ट आंसर होगा दैट इज एसिटिक एसिड के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि which of the following is use for dissolution of gold, gold dissolution के लिए किसको हम यूज़ करते हैं, यहाँ पे हम एक्वा का यूज़ करते हैं, सी का जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहे the electrolysis sorry the electrolytic decomposition of water give S hydrogen and oxygen in the ratio, किस रेशियो में होता है, तो थर्टी थ्री का करेक्ट आंसर यहाँ पे टू इज टू वन होगा। और अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पे इसका जो है इसका थोड़ा सा आप देखिएगा थोड़ा, यहाँ पे कॉन्वेक्स मिरर है और एक सेकंड मैं भी थोड़ा देखता हूँ अभी। हमारे हिसाब से इसका जो करेक्ट आंसर होने वाला होगा वो आपका, हम्म, आपका एफ हो सकता है, बी, बाकी आप देख लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पे कह रहा है कि biogas is also known as, ये तो आपको पता ही बायोगैस जो है आपको गोबर गैस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि which of the following characteristics of spherical mirror is given by ratio of the size of the image of the same, मतलब सेम साइज की बात कर रहा है, तो ऑब्वियसली ये मैग्निफिकेशन का डेफिनेशन है, बी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है gravitational pull of dash causes the rise of sea water during high tides, तो थर्टी सेवन का करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा दैट इज डी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं थर्टी एट का, dash is the device use to convert electrical energy to mechanical energy, मतलब किस डिवाइस को हम, किस डिवाइस को यूज़ करते हैं जिससे हम इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल एनर्जी में बदलते हैं, तो थर्टी एट का करेक्ट आंसर होगा इलेक्ट्रिक मोटर का। Next question S I unit of resistance, बहुत आसान क्वेश्चन है, करेक्ट आंसर जो होगा दैट इज डी होगा, ओम। अब आते हैं अगले क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन करें tungsten is use in which of the following, मतलब टंगस्टन हम लोग इनमें से किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं वो आपको बताना है। तो फोर्टी का करेक्ट आंसर जो होगा यहाँ पे दैट इज आपका बी होगा इलेक्ट्रिक बल्ब में। नेक्स्ट क्वेश्चन करा which of the following is the good conductor of electricity, मतलब ये आपका इलेक्ट गुड, एक सेकेंड, इनमें से कौन ऐसा, अ, मतलब ये इनमें से कौन सा ऐसा है मेटल कह लिए या फिर थिंग कह लिए जो आपका गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी है, तो ऑब्वियसली ए बी जो होगा वो आपका आयरन करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है which side mirror use in vehicle. Vehicle में हम लोग किस, अ, मिरर का यूज़ करते हैं? बेसिकली हम लोग कॉन्वेक्स मिरर का यूज़ करते हैं। ए जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है change in the direction of wave passing from one medium to another medium is termed as. तो 43 का करेक्ट आंसर यहाँ पे डी होगा, रिफ्रैक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे यहाँ पे मास दिया हुआ है तीन वायर का इस रेशियो में और उसका लेंथ इस रेशियो में है, तो बोल रहा है रेजिस्टेंस पूछ रहा है, तो इसका जो करेक्ट आंसर जब आप सोल्व करेंगे तो one twenty five is to fifteen is to one होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, यहाँ पे थोड़ा सा कन्फ्यूजन है बट हमारे हिसाब से इसका जो करेक्ट आंसर होगा 600 जूल होगा, बाकी आप देख लीजिएगा। अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है कि which is the most popular clean kitchen fuel in India. So 46 का करेक्ट आंसर यहाँ पे ए होगा, LPG, liquefied petroleum gas. Next question पे आते हैं, कह रहे हैं which method use to produce electricity in hydro electric power plant. Hydro electric power यानी वाटर से जो इलेक्ट्रिसिटी मिलता है हम लोग किस तरीके से उसको प्रोड्यूस करते हैं, तो बेसिकली उसमें डायनामो को हम लोग रन करते हैं, तो सी जो होगा वो आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, यहाँ पे कह रहे हैं which of the following is odd one out पूछ रहा है, तो बेसिकली यहाँ पे पेट्रोलियम, कोल ये सभी देखा जाए तो सीएनजी और बाकी हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी, तो हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी जो है आपका, सो, इसका जो करेक्ट आंसर होगा आपका बी होगा, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, यहाँ पे कह रहे हैं which method use to produce electricity in thermal power plant. Thermal, thermal power plant में किस चीज़ को हम यूज़ करते हैं? By boiling water, B correct answer होगा। By pushing, by heating, chargeable ऐसा कुछ नहीं, बी जो होगा वो करेक्ट आंसर होगा। और अब आते हैं क्वेश्चन 50 पे, कह रहे which of the following is component of biogas. इनमें से कौन जो है बायोगैस का कंपोनेंट है, तो 50 का करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा मीथेन। बाकी 51 से लेके 100 तक जो है उसके सेकंड पार्ट में आएंगे, उसमें देख लीजिएगा, उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, अदरवाइज आप चैनल के वीडियो हिस्ट्री में भी जाकर चेक कर सकते हैं। बाकी आने वाली जो भी अपडेट आता है उसको लेकर अपडेटेड रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही जो, जो 2023-24 में या 2023 के लिए एंट्रेंस का प्रिपरेशन करना चाहते हैं, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से आप जुड़ जाइए। जैसे भी ऑनलाइन कोचिंग को लेकर आपको डिटेल, अ, मतलब जैसे ही स्टार्ट किया जाएगा आपको इन्फॉर्मेशन वहाँ से मिल जाएगा, ताकि आप जो ऑनलाइन कोचिंग का जरूर पार्ट बने। ऑब्वियसली इस बार काफ़ी सारे बच्चे सेलेक्ट होने वाले हैं, जो कि अभी रिजल्ट आने के बाद ही पता चलेगा। खैर आने वाले जो भी अपडेट आता है उसको लेकर अपडेटेड रहेंगे, चैनल को सब्सक्राइब।